नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल सत्य सनातन दो दशमलव शूनी में श्री कृष्ण जन्माश्टमी का पर्व आने वाला है मान्यता है कि जो भी इस दिन निम्नलिखित उपायों को करता है उसके घर लक्षमी जी का सदैव वास होता है उसके घर पर सुख समरिध्धी, धन, वैभव, संपदा, किसी चीज की कभी भी कमी नहीं होती इसलिए वीडियो को अंत तक आवश्य देखें और कमेंट में क्लिंग कृष्णाय नमह आवश्य ही लिख दे और भगवान श्री कृष्ण की बहन का नाम नीचे कमेंट में लिखे अगर श्री कृष्ण के भक्त है कृष्ण जन्माश्टमी का त्योहार भादरपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को मनाया जाता है इस दिन मथुरा नगरी में असुर कंस के काराग्रह में देवकी की आठवी संतान के रूप में भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लिया था जन्माश्टमी के दिन घरों में जाकिया सजाई जाती है भजनकीर्तन किये जाते हैं कृष्ण भक्त वरतकर बाल गोपाल का भव्य श्रिंगार करते हैं रातरी में बारा बजे कान्हा का जन्म कराया जाता है इस साल जन्माश्टमी छे और साथ सितंबर दो हजार तेईस दोनों दिन मनाई जा रही है आईए जाने पूजा मुहूर्थ, विधी, मंत्र, चुंकी जन्माश्टमी दो दिन मनाई जा रही है लेकिन ग्रिहस्थ जीवन वाले छे सितंबर दो हजार तेईस को जन्माश्टमी का वरत रखें शास्त्रों के अनुसार जिस दिन अश्टमी के साथ रोहिनी नक्षत्र का संयोग बन रहा हो उस दिन जन्माश्टमी वरत पूजन करना शुभ माना जाता है रात्री में 12 बजे कानहा का जन्म कराया जाता है ऐसे में 6 या 7 सितंबर जन्माश्टमी कब है? आये जाने पूजा मुहूर्ट विधी मंत्रक कृष्ण जन्माश्टमी का त्योहार भादरपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को मनाया जाता है कृष्ण जन्माश्टमी कितने बजे है? श्रीकृष्ण पूजा का समय 6 सितंबर 2023 प्रातरी 11.57 साथ सितंबर 2023 प्रात 12 बचकर 42 मिनट पूजा अवधी 46 मिनट मध्यरातरी का क्षन प्रात 12.02 कृष्ण के जन्म के समय अर्धरातरी आधी रात थी चंद्रमा उदे हो रहा था और उस समय रोहिनी नक्षत्र भी था यही वज़य है कि कान्हा का जन्मोचसव मनाने के लिए इन तीनों योगों पर विचार किया जाता है इस साल जन्माश्टमी पर रोहिनी नक्षत्र 6 सितंबर 2023 को सुभ़ 09.20 से शुरू होगा और अगले दिन 7 सितंबर 2023 को सुभ़ 10 बचकर 25 मिनट इसका समापन होगा क्या जन्माश्टमी दो दिन तक मनाई जाती है स्मार्थ और वैश्नव संप्रदाय अलग-अलग तिथी होने पर जन्माश्टमी अलग-अलग मनाते हैं जन्माश्टमी की पहली तिथी पर स्मार्थ और दूसरी तिथी पर वैश्नव संप्रदाय के लोग पूजा करते हैं जन्माश्टमी पूजा विधी क्रिश्न जन्माश्टमी के दिन सूर्योदय से वरत शुरू किया जाता है और पूजन के बाद या फिर अगले दिन सूर्योदय के पश्चात वरत का पारण करते हैं इस वरत को करने वाले को चाहिए कि वरत से एक दिन पूर्व सप्तमी को हलका तथा सात्विक भोजन करें रात्री को स्त्री संग से वंचित रहें और सभी ओर से मन और इंद्रियों को काबू में रखें उपवास वाले दिन प्रातहस नानादी से निवरित होकर व्रत का संकल्प लें शाम के समय पूजा स्थल पर जाकी सजाएं देवकी जी के लिए प्रसूती ग्रह बनाएं लड़ू गोपाल को जूले पर स्थापित करें पूजन में देवकी, वासुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा और लक्षमी जी इन सब का विधिवत पूजन करें बाल गोपाल का श्रिंगार करें रात को बारा बजे शंख तथा घंटी बजाकर कानहा का जन्म कराएं खीरा जरूर काटें बाल गोपाल को भोग लगाएं कृष्ण चालिसा का पाठ करें और अंत में आर्ती कर दें जन्माश्टमी वरत में क्या खाएं इस वरत में अनाज का उपियोग नहीं किया जाता जन्माश्टमी वरत में फलहार कर सकते हैं साथ ही कुट्टू के आटे की पकौडी, मावे की बर्फी और सिंधाडे के आटे का हलवे का सेवन भी किया जा सकता है जन्माश्टमी पर जो लोग वरत रखते हैं उन्हें रसीले फलों का सेवन करना चाहिए पानी की कमी शरीर में न हो इसका भी वरत के दौरान ध्यान रखना चाहिए श्री कृष्ण के मंत्रे श्री कृष्ण गोविंध हरे मुरारे हे नाथ नारायन वासुदेवा नमो भगवते श्री गोविंदाए नमो भगवते तसमै कृष्णाया कुंठ मेज से सर्वव्याधी विनाशाय प्रभो मामम्रितं कृधी दोस्तों ऐसी ही ज्यान वर्धत जानकारी के लिए कैनल को सब्सक्राइब आवश्य कर लें नीचे कमेंट में जैश्री कृष्ण जैवासुदेव आवश्य लिखें